ठंड का मौसम हो और गर्मा गर्म पकोड़े और चाय मिल जाए तो क्या कहने तो आज बहुत ही यूनिक अलग इस्टाइल से पकोड़े बना कर ला रही हूँ तो चलिए रेसिपी को देखते हैं मैं यहाँ पे एक कड़ाही ली हूँ इसमें एक कप पानी और इसमें धनिया मिर्च और कुटी हुई लाल मिर्च डाल दे रही हूँ दो चम्मच इसमें घी या तेर कुछ भी डाल लेंगे और बच्ची हुई जो दाल हमारे घर में बच जाती है न कभी कभी तो उसे फेकते तो खाने में कh一樣 कर लेते हैं तो एक कप में बच्क हुई डाल को इस्तिमाल कर रही हूँ साथ मैं स्वाद के नुशाल नमक ले रही हूँ और हल दी एक चम्मच ले मैं यहाँ पर सूजी ले हूं और सूजी है यहाँ इन पर आप le सूजी ले सकते हैं तो इसे अच्छा सा एक ढोशा बना लेना है हमें तो देखिये यहां पर देखिए हो गया था ठंडा मैं निकाल नहीं हूँ इसे एक डो के फॉम में लाना है यानि कि आटा की जैसा मुलायम कर लेना है इसको बहुत हेल्दी और टेशटी बनता है दोस्तो एक बार जरूर बनाईएगा और बहुत अच्छा लगता है बच्चों को भी पसंद आता है और बढ़ों को भी पसंद आता है तो बहुत टेश्टी है फ्रेंट मेरे चैनल पर अगर आप नए आया हो तो लाइक और कीजेगा आप सब की बहुत जरूरत होती है और लाइक जरूर कीजेगा अच्छा लगे तो रेश भी हमें जरूर कमेंट कीजेगा तो इस तरह से देखिए मसाला में पहले से बना कर आलू का रख ली थी जैसे आलू का फिलिंग बनाएंगे ना तो आप पनीर का फिलिंग या इतना असानी से बनकर त्यार हो रहा है, इसी तरह से सारे को बना लेंगे, तो देखिए बन गया है आप चोटा बड़ा कर सकते हैं अपने मन के हसाब से तो इस तरह से कट लगा लेंगे थोड़ी से और बीच में गढ़ा कर देंगे देखने में बहुत खुब्सूरत लगत तो इस तरह से बना कर देखिए रख लेंगे बहुत ही अच्छा लग रहा है ना तो चलिए इसी तरह से मैं सारी को तयार कर ले रही हूं प्रेंट रेसिपी बहुत ही यूनिक और अच्छा है क्योंकि ये बच्चे हुए दाल से है मतलब बच्चा हुआ जो खाना बच जाता है उसे फेकना नहीं चाहिए वेश्ट नहीं करना चाहिए तो उसे बना कर इस तरह से खा लेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा तो चल को देना हो बहुत ही अच्छे से बन जाता है असानी से बच्चे बहुत चाह सिखाते हैं बच्चे का मन पसंद डीस है जरूर एक बर ट्राइज कीजेगा और बहुत अच्छा लगता है तो चलिए यहां पे हो गया है अब गोल्डन फ्राई हो चुका है थोड़ी सी और कीजे हमारा आज का हो गया है तयार भजिया बहुत ही टेस्टी और यम्मी देखिए कितना सुंदर दीख रहा है टेस्टी टेस्टी तो आप भी एक बार जरूर बनाएगा दिखा रही हूं आपको एक बार जरूर खाकर इंजोए कीजेगा तो लीजे मैं निकाल ले रहे करना िखिए तब में अब इसे हरी च HDMI के साथ यह टोमेटो सोस के साथ जैसे भी खाएंगे बहुत ही टेस्टी लगता है और कुरकुरा है क्यों कब रए नास्ता सुजी का नास्त्यार थाहर है आप इंजोए किजी अपने बच्चों अपने परिवillä के साजा आज की साथ औ हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है में कमेंट रिजाएंगे